नमस्कार आप देख रहे हैं HBN News उन्यूस जुलाई की देर रात इलाज के दोरान जिला परिशद सदस्य जमाल अतर की आसमिक निधन के बाद आम आदमी पार्टी के जिला धक्ष शब नवाजे ने DMCH के अधिक्षक से मुलगात की और उन्यूस ने कहा कि इस मामले में जाच होनी चाहिए आम आदमी पार्टी के जिला धक्ष शब नवाजे ने DMCH 19 जुलाई की देर रात इलाज के दोरान जिला परिशद सदस्य जमाल अतहर रूमी की आसमिक निधन को पार्टी की ओर से गंभीरता से इस मामले को लेते हुए DMCH अधिक्षक राम रंजन प्रसाथ से मुलाकात की नवाज ने अधिक्षक को आवेधन सौपते हुए उन्होंने सपष्ट रूप से ये लिखा कि अगर इस मामले की जाच नहीं हुई और स्वरगिया जमाल के परिजनों को इंसाफ नहीं मिला तो आम आदमी पार्टी बड़ा अंदोलोन करेगी समस्त मिथिला वासियों के लिए ये बहुत शर्मना घटना है जिसमें स्वरगिया जमाल के साथ और उनके परिवारों के साथ डियम सीच के डॉक्टरों और नर्सों ने की है जिसे किसी भी हालत में बरदाश नहीं किया जाएगा ग्यात हो कि इससे पहले भी विगतमा गंगा देवी की मृत्यू का कारण भी डियम सीची है इसलिए अब इन तमाम घटनाओं के बाद आम आदमी पार्टी शांती से नहीं बैठेगी जब तक इन घटनाओं पर निस्पक्षिजाच और दोश्यों को चिनहित कर सजा दिलवाए साथ ही गंगा देवी हत्याकांड पर अस्पताल प्रशाशन की ओर से रिपोर्ट को निराधर बताते हुए पुना इसकी बिजाज कमिटी बना कर पीडित को न्याय मिले इसकी मांकी वही सायोगी नगर अध्यक्ष मुहमद नसीम अंसारी ने अपनी बात रखते हुए कहा कि डियम सी एच अस्पताल की ऐसी खराब हालत वहाँ के डॉक्टरों के वज़े से हो रही है जो सिर्फ अपनी मरजी से वहाँ काम करते हैं इमरजेंसी वाड में आने वाले मरिजों के लिए डॉक्टरों के रवया से मरीज और भी बत्तर हालात में चले जाते हैं इन तमाम घटनाओं की कड़ी निंदा पार्टी के मिडिया प्रभारी फवाद गजाली नीरज रंजन शर्शीलाल अमित कुमार महम्मद चांध ने भी की विडियो रिपोर्ट एच्बिया नियूज मदद मांगता हूँ कि ऐसे हालात के लिए आवाज उखाएं आवाज को बुलंद करें और इस्तितिका लगातार जाय जालेते रहें हमेशा साथ जालाम हुआ जी मरा नाम शबयन वाज हुआ जिला धक्स आमाने पाकिदर होंगा